नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Law Guru में। मैं अनुराग ऋषि और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे History of Indian Constitution के बारे में। यानी कि इस वीडियो में हम कवर करेंगे bhartiya samvidhan से जुड़े बहुत सारे तथ्य, बहुत सारे राज और इसके इतिहास के बारे में। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो Indian Constitution की इस वीडियो में सबसे पहले हम बात करते हैं इसकी History से। The Constitution of India was adopted on the twenty sixth of November in the year 1949. However, it came to effect on the 26th of January 1950. 26th of January is celebrated as the Republic Day of India. यानी कि दोस्तों, जैसे कि हम सब लोग जानते हैं कि bhartiya samvidhan 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को बनकर तैयार हुआ था, उसको अडॉप्ट किया गया था, पर वो इफेक्ट में आया 26 जनवरी 1950 से। इसीलिए 26 जनवरी को हम रिपब्लिक डे ऑफ इंडिया यानी कि गणतंत्र दिवस, भारतीय गणतंत्र दिवस के नाम से भी जानते हैं। In 1928, the All Parties Conference convened a committee in Lucknow to prepare the Constitution of India, which was known as the Nehru Report. यानी कि दोस्तों 1928 में ऑल पार्टीज जो थी उन्होंने एक कमेटी बैठाई लखनऊ में, जिसका मकसद था bhartiya samvidhan को प्रिपेयर करना, जिस कमेटी को हम नेहरू रिपोर्ट के नाम से भी जानते हैं। तो क्या हमारे पास bhartiya samvidhan जो 1950 में लागू हुआ, सबसे पहले वही संविधान आया था? ऐसा नहीं था, क्योंकि जैसे कि हम सब लोग जानते हैं कि 1857 से लेकर 1947 तक औपनिवेशिक भारत का बहुत सारा हिस्सा जो था वो ब्रिटिश पार्लियामेंट के अंडर में था, या ये कहें उस पर ब्रिटिश पार्लियामेंट का रूल था। तो जब भारत जो था ब्रिटिशर्स का गुलाम था, या ये कहें ब्रिटिशर्स का रूल था भारत के ऊपर, उस टाइम पर पहले से ही बहुत सारे लॉज इंडिया में थे। तो Indian Constitution को उन सभी लॉज से कुछ-कुछ सोर्सेज लिए, कुछ-कुछ बोरो किया गया, तब जाकर Indian Constitution को फ्रेम किया गया। उनमें से कुछ लॉज थे Government of India Act 1858, the Indian Councils Act of 1861, 1892 and 1909, the Government of India Act 1919 and 1935, and the Indian Independence Act 1947. Indian Independence Act 1947 was the one जिसको रिपील करके हमारा Indian Constitution एग्जिस्टेंस में आया। bhartiya samvidhan ने इन सभी प्रीवियस लेजिस्लेशन से कुछ ना कुछ फ्रेम बोरो करके अपने आप को एग्जिस्टेंस में लाया। यही कहें कि इस Drafting Committee ने प्रीवियस लेजिस्लेशन से कुछ ना कुछ बोरो करके Indian Constitution को ड्राफ्ट किया।
अब बात करते हैं उस Drafting Committee की जिसने Indian Constitution को ड्राफ्ट किया। The Constitution was drafted by the Constituent Assembly which was elected by elected members of provincial assemblies. यानी कि Indian Constitution को कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने ड्राफ्ट किया था, जिसके जो मेंबर्स थे उनको इलेक्ट किया गया था प्रोविंशियल असेंबलीज के मेंबर्स के द्वारा, जिस कमेटी में कुल मिलाकर 389 मेंबर्स थे, जो कि पार्टीशन के बाद में घटकर 299 ही रह गए। Doctor B R Ambedkar was a wise constitutional expert. He had studied the constitution of about 60 countries. Ambedkar is recognized as the father of the Constitution of India. जैसे कि हम लोग जानते हैं कि Indian Constitution को बनाने के लिए डॉक्टर बी आर अंबेडकर का कितना बड़ा योगदान रहा है। वो एक ऐसे व्यक्ति थे जिनको कॉन्स्टिट्यूशन की बहुत ही बढ़िया पकड़ कह सकते हैं, नॉलेज कह सकते हैं थी। इन्होंने 60 से ऊपर देशों के संविधान को पढ़ा था। इसी वजह से अंबेडकर को bhartiya samvidhan का फादर भी कहा जाता है। अब तक तो बात हुई Indian Constitution की History और इसकी Drafting Committee की। अब हम बात करते हैं Indian Constitution के स्ट्रक्चर की, यानी कि bhartiya samvidhan का स्ट्रक्चर कैसा है, कितने आर्टिकल्स हैं, कितने पार्ट्स हैं, कितने आर्टिकल और पार्ट्स थे जब ये बना था। The Indian Constitution is the world's largest for a sovereign nation. At its enactment it had 395 articles in 22 parts and 8 schedules. यानी कि दोस्तों, जैसे कि हम सब लोग जानते हैं कि bhartiya samvidhan सबसे बड़ा रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन है पूरे वर्ल्ड में। जब इसको बनाया गया था इसमें 395 आर्टिकल्स थे जिनको 22 पार्ट और 8 शेड्यूल्स में बांटा गया था। At about 1,45,000 words. It is the second longest active constitution after the constitution of Alabama in the world. यानी कि इस कॉन्स्टिट्यूशन में 1,45,000 वर्ड का इस्तेमाल किया गया था, जो कि वर्ल्ड में सेकंड एक्टिव कॉन्स्टिट्यूशन की गिनती में आता है अल्बामा के बाद में। The constitution has a preamble and 470 articles which are grouped into 25 parts with 12 schedules and 5 appendix. It has been amended 104th time. The latest amendment became effective on 25th January 2020. यानी कि दोस्तों आज के टाइम में bhartiya samvidhan में प्रियम्बल के साथ साथ 470 आर्टिकल्स हैं। पहले जब ये बना था जब इसमें 395 आर्टिकल्स थे, जो अब बढ़ के 470 आर्टिकल्स हो गए हैं। पहले जिस टाइम इसका इनेक्टमेंट हुआ था उस टाइम 22 पार्ट थे, जो अब बढ़ के 25 हो चुके हैं और शेड्यूल भी 8 से बढ़कर 12 हो चुके हैं।
इसी के साथ साथ इसमें 104 संशोधन या ये कहें अमेंडमेंट भी हो चुके हैं। लेटेस्ट अमेंडमेंट इसमें 25 जनवरी 2020 को हुआ था। वहीं अगर हम बात करें, the document lays down the framework that democrates fundamental political code, structure, procedures, powers and duties of government, institutional and sets out fundamental rights, directive principles and the duties of citizens. यानी कि अगर हम बात करें तो इसके अंदर डेमोक्रेट फंडामेंटल पॉलिटिकल कोड के बारे में बताया गया है, उसके स्ट्रक्चर के बारे में बताया गया है, उसके प्रोसीजर के बारे में बताया गया है, गवर्नमेंट की पावर्स और उनकी ड्यूटीज़ के बारे में बताया गया है, इंस्टीट्यूट की पावर्स और उनकी ड्यूटीज़ के बारे में बताया गया है, फंडामेंटल राइट्स को प्रोटेक्ट और उनके बारे में बताया गया है, directive principle of state policies यानी कि डीपीएसपी के बारे में बताया गया है और सिटीजन्स की ड्यूटीज़ के बारे में भी बताया गया है। इसीलिए ये वर्ल्ड का सबसे लॉन्गेस्ट कॉन्स्टिट्यूशन कहा जाता है या ये कहें बताया जाता है। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आज की इस वीडियो में हमने Indian Constitution की History और इसके इंट्रोडक्शन को कवर किया। अपनी अगली वीडियो में हम बात करेंगे Indian Constitution के अमेंडमेंट्स के बारे में और 104 अमेंडमेंट्स को हम क्विक रिवीजन में एक बार कवर करेंगे। इस वीडियो के नोट्स का लिंक हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, तो आप चाहें तो उस लिंक को क्लिक करके उन नोट्स को डाउनलोड भी कर सकते हैं। साथ ही साथ इस वीडियो के नोट्स का पीडीएफ हमने हमारे ब्लॉगर वेबसाइट पर डाल दिया है, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया, तो आप चाहें तो उस पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए ब्लॉगर पे जा सकते हैं। साथ ही साथ हमारी अदर वीडियोस के नोट्स भी हमारी ब्लॉगर वेबसाइट पे पड़े हुए हैं, तो आप चाहें तो उन नोट्स को भी वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपके मन में कोई डाउट है तो हमने अपनी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपने Facebook page का लिंक और अपने Instagram अकाउंट का लिंक भी डाल दिया है। आप लोग चाहें तो वहाँ पर हमें लाइक और फॉलो करके डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं, या आप लोग चाहें तो इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके भी अपने डाउट को क्लियर कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों तक इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। अगर अभी तक आपने हमारे YouTube channel सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आपको हमारे चैनल से जुड़ी हर अपडेट मिलती रहे। धन्यवाद।